इंडिया के अंदर जो सबसे ज़्यादा पेंडिंग केसेस हैं वो हैं आपका प्रॉपर्टी के मामले या तो फिर चेक से रिलेटेड मामले, मतलब पेमेंट से रिलेटेड मामले। ये दो मामले सबसे ज़्यादा हैं। यहाँ तक कि काफ़ी सारे सर्वे में ये भी बताया गया है कि चेक के मामले जो हैं वो करीब 35 लाख पेंडिंग केसेस हैं। जनरली इन मामलों को हैंडल करने के लिए या इन मामलों में जो भी लीगल प्रोविज़न है वो हमारे negotiableinstrument act 1881 के अंदर मेंशन किया गया है। जनरली इसे हम एनआई एक्ट भी कहते हैं। और इस एक्ट के अंदर वो सारे लीगल प्रोविज़न हैं जो आपको कैसे चेक लेना है, किसी को कैसे चेक देना है, साथ में आप किसी पर्सन से रिकवर कैसे कर सकते हो। साथ ही सुप्रीम कोर्ट या सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें टाइम टू टाइम चेंजेस करते रहते हैं अपने डिसीजन के थ्रू या कोई विधेयक ला करके। तो बहुत सारी चीज़ें चेंजेस भी हुई हैं, बहुत सारा रिलीफ भी मिला है लोगों को, लेकिन अभी भी काफ़ी सारे केसेस पेंडिंग है। ये पेंडिंग क्यों रह जाते हैं? एक्चुअली इसमें प्रॉब्लम ये है जो हम छोटी छोटी गलतियों पर अपना ध्यान नहीं रख पाते, हम ये ख्याल नहीं रख पाते जो हमें कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका ख्याल रखना है या वो गलतियां नहीं करनी है। मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर रखा है जो आपको चेक लेते समय किन बातों का ध्यान रखना है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को जाकर के ज़रूर देखना। साथ ही इस वीडियो के अंदर मैं आपको टाइम लिमिट बताऊंगा, जो वो क्या टाइम लिमिट होंगे, क्या टाइम फ्रेम होंगे जिसके अंदर आपको अपना case फाइल करना है या उस टाइम लिमिट को आपको ध्यान रखना है। साथ में आपको ये भी बताऊंगा जो करंट में अभी क्या लेटेस्ट चेंजेस हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के थ्रू या सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या चेंजेस लाया है इस एक्ट के अंदर, वो सारी बातें डिस्कस करूंगा। और क्या पेनल्टी प्रोविजन है उसके बारे में भी आज इसमें डिटेल में डिस्कशन करूंगा। इन सारी बातों को जानने के लिए इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना, क्योंकि अगर आप लास्ट तक नहीं देखते हो तो पॉसिबल है जो आप भी वही गलती करोगे जो जनरल पब्लिक करते हैं। तो उन तरह की गलती ना हो आपसे, उसके लिए बहुत ज़रूरी है जिस वीडियो को आप लास्ट तक देखो। कभी भी इस वीडियो को स्किप करके अगर आप देखते हो तो वो वैल्यूएबल जानकारी जो है वो आप तक नहीं पहुंच पाएगी। सो हेलो दोस्तों, welcome to my channel Lex Koterie. मैं हूं आपका फ्रेंड Adv. Kailash, आज के नए लीगल ज्ञान में। तो फर्स्ट है हमारा टाइम लिमिट क्या होना चाहिए। तो मान लेते हैं कि किसी भी पर्सन से आपको चेक रिसीव हुआ, चाहे वो बिजनेस ट्रांजेक्शन हो या फिर आपने कभी किसी को पेमेंट दिया था और उस पर्सन ने आपको पेमेंट वापस किया है, तो इस तरह के दो मामले हो सकते हैं। जो मान लीजिए अगर आपको कहीं से भी किसी भी पर्सन से आपको चेक रिसीव हुआ, उस चेक में आपको टाइम दिया गया है जो आप एक महीने के बाद या पंद्रह दिन के बाद आप इसे डिपॉजिट कर देना। तो जब भी आप डिपॉजिट करने जाओगे तो आप अपने बैंक में डिपॉजिट करोगे उस चेक को, और चेक मान लीजिए गलती से बाउंस हो जाता है। ऐसे जनरली अगर वो पेमेंट आ गया तो ये मामले बने ही नहीं और ये मामला का सॉल्यूशन हो गया क्योंकि आपका पेमेंट रिसीव हो चुका है। लेकिन अगर मान लीजिए वो cheque bounce हो गया तो चेक बाउंस होने का क्या रीज़न हो सकता है? तो बहुत बड़ा रीज़न होता है इनसफिशियंट बैलेंस। इसके अंदर सफिशियंट बैलेंस नहीं होने की वजह से वो cheque bounce हो गया, वो चेक रिटर्न हो गया। इसमें यह भी रीज़न हो सकता है जो वो अकाउंट नंबर ही बंद हो चुका हो, या ये भी पॉसिबल है इस चेक को सामने वाले पर्सन ने बंद करवा दिया हो। तो देखिए, जब कभी भी कोई इंटेंशनली ये इस तरह की हरकतें करे तो उसके लिए भी कानूनी तरीके हैं। तो वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर लास्ट में बताऊंगा जो वो क्या कानूनी तरीके हैं और उसके अंदर क्या उसको सज़ा मिल सकती है अगर सामने वाला पर्सन इंटेंशनली अगर आपको पेमेंट नहीं देना चाहता है तो। और मान लेते हैं जो आपका चेक इनसफिशिएंट बैलेंस होने की वजह से बाउंस हो गया, तो ऐसे केसेस में बैंक आपको जब भी cheque bounce होगा तो आपको एक मेमो रिसिप्ट देगी, चेक मेमो देगी। वो मेमो आपको अपने पास रखना है क्योंकि उसमें ये डिटेल मेंशन होता है कि ये चेक आखिर क्यों बाउंस किया गया और उसमें एक डेट भी मेंशन होता है। तो डेट मेंशन होगा, उससे विद इन ए थर्टी डेज आपको नोटिस भिजवाना है और उस नोटिस के अंदर section 138 of negotiable instrument act आपको 15 दिन का टाइम भी उन्हें प्रोवाइड करना है। जब भी आपको ये नोटिस रिसीव हो उसके विद इन ए 15 डेज आपको मेरा पेमेंट वापस कर देना है, चाहे आप जैसे भी पेमेंट वापस करो, आप ये चीज़ उसमें मेंशन करोगे। अगर मान लेते हैं जो आपने एक महीने के अंदर नोटिस इशू कर दिया और उसमें 15 दिन का आपने टाइम भी दे दिया और सामने वाले ने 15 दिन के अंदर आपको पेमेंट नहीं किया, तो ऐसे केसेस में विद इन ए थर्टी डेज आपको केस फाइल कर देना है कोर्ट के अंदर। लेकिन आखिर आप ये केस फाइल कहाँ करोगे? मतलब जहाँ ये चेक डिपॉजिट किया था आपने वहाँ केस फाइल करोगे, या फिर आपका जहाँ बैंक है उस जुडिशन के अंदर फाइल करना है, या आप कहीं थर्ड पर्सन हो, कहीं और का एड्रेस है आपका, तो क्या आपको उस जुरिडिक्शन में केस फाइल करना है? तो इसी चीज़ को डिसाइड करने के लिए 1988 में एक केस था, एस शंकरन का केस, जिसमें कि ये बताया गया जो आप कहीं भी अपना केस फाइल कर सकते हो। लेकिन 2014 में सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन आता है दशरथ रूप सिंह के केस के मामले में, जो आपको चेक वहीं डिपॉजिट करना है जहां पे ड्रॉअर का बैंक है। तो ये बड़ी दिक्कत वाली बात आ जाती है। क्यों? क्योंकि इस मामले में मान लेते हैं आप दिल्ली के थे और आपको चेक मिला किसी तमिलनाडु वाले कस्टमर से, तो आपको तमिलनाडु में ही जाकर के आपको केस फाइल करना पड़ेगा। तो इसी चीज़ को चेंज करने के लिए, क्योंकि देश में काफ़ी अफरा तफरी मच गई, काफ़ी केसेस एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र होने लगे, तो इसी चीज़ को चेंज करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट 2015 के अंदर एक ऑर्डिनेंस पास करती है, एक विधेयक लेकर के आती है, जिसमें कि इस बात को चेंज किया जाता है और इस बात को पूरा क्लेरिफाई किया जाता है ये केस कहाँ आखिर फाइल होगा। तो इसमें दिया गया है जो जहाँ पे ड्रॉरी का बैंक होगा, जहाँ पे वो चेक डिपॉजिट किया जाएगा, उसी जुडिक्शन के अंदर भी केस फाइल किया जाएगा। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे परेशानियों को देखते हुए इसमें चेंजेस भी किए हैं और एक अमेंडमेंट बिल लेकर आया 2017 के अंदर, जिसे कि एप्लीकेबल किया गया 2 अगस्त 2018 से। इसमें सेक्शन 143 ए negotiable instrument act में चेंजेस किया गया, जिसके अंदर इंटरिम कंपनसेशन का बेनिफिट ऐड किया गया है। मतलब अगर आपका पेमेंट कहीं से रुक जाता है, सामने वाला पर्सन आपको पेमेंट नहीं करता है या वो पेमेंट रुका हुआ है, अगर कोर्ट केस में ये साबित हो जाता है जो सामने वाला पर्सन एक्यूज्ड है और उसके अगेंस्ट में बहुत सारे एविडेंस आ रहे हैं, तो उस केस के अंदर कोर्ट ये डिसीजन दे सकता है जो उस पर्सन को 20% का इंटरिम कंपनसेशन पेमेंट करना पड़ेगा। इसके लिए जो टाइम लिमिट दिया गया है वो 60 डेज का दिया गया है, लेकिन कुछ सफिशिएंट कॉजेज को देखते हुए, कुछ ऐसे कारणों को देखते हुए उसमें टाइम पीरियड और बढ़ाया जा सकता है, जिसे कि 30 दिन के लिए और बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए इसे सामने वाला पर्सन एक्यूज नहीं होता है, अगर जजमेंट जब आया तो सामने वाला पर्सन एक्यूज नहीं पाया गया, उस केस के अंदर आप जब पैसा रिटर्न करोगे उस पर्सन को जो इंटरिम कंपनसेशन का है, उसमें आप विद इंटरेस्ट उस पर्सन को पैसा रिटर्न करोगे। मान लीजिए सामने वाला पर्सन एक्यूज्ड हुआ तो उसके ऊपर क्या पेनल्टी चार्ज किया जाएगा, तो उस पर ऊपर जो पेनल्टी लगेगा वो दो गुना पेनल्टी लगेगा। मतलब अगर आपका एक लाख का पेमेंट ड्यू था तो सामने वाले को दो लाख रुपए का पेमेंट करना पड़ेगा। लेकिन जैसे कि मैंने आपको अपने स्टार्टिंग की वीडियो में ही बताया था, जो अगर सामने वाला पर्सन अगर इंटेंशनली आपको पेमेंट नहीं कर रहा है तो उस केस में आप उसके ऊपर 420 का भी केस फाइल कर सकते हो। ऐसे केसेस में सात साल की सज़ा हो सकती है उसे। फिलहाल आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करना, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आगे आने वाली जितनी भी वीडियोस होंगी, ये लीगल जानकारी जो भी छोटी या बड़ी जो भी लीगल जानकारी है वो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।